या एक पाइलेट एक प्लेन को लेके उड़ता है तो एक दृष्टी बदलने की बात है और दृष्टी बदलती है तो बहुत कुछ बदल जाता है तो मैं कहा रहा था कि एक एरलाइन्स या एरफोर्स में एक fighter pilot या पाइलेट एक plane को लेके उड़ता है वो plane को लेके उड़के जो भी उसका assigned job है उसको complete कर सके इसके लिए पीछे का पूरा support system है Airlines का chairman इस बात के लिए है कि मेरा pilot या मेरा fighter pilot सही जगे target हिट कर सके या सही अपना job को perform कर सके तो ऐसा हम देखना शुरू करते हैं तो मुझको लगता है कि हमारा teacher हमारा pilot है जो class में deliver कर रहा है आंतता है ये सारी machinery मंत्री तक और CM तक और आगे MHRD तक ये उस teacher को support देने के लिए है उस teacher का inspection करने के लिए नहीं है जिस दिन teacher को ये भाव आ जाएगा ये पूरी machinery मेरे support के लिए है मेरी monitoring और मेरे inspection के लिए नहीं है उस दिन उसका work बदल जाएगा किसी की monitoring करना inspection करना इसका मतलब है कि आप उस पे शंका करते हैं जब आप किसी पे शंका से शुरू कर सकते हैं तो वहाँ संबंद नहीं हो सकता जब आप support से शुरू करते हैं तो वह संबंद की अभिव्यक्ती है हमारा पूरा system शंका based है जबकि आदमी शंका से मुक्त वना चाहता है जितनी vigilance बनाई गई उतना corruption बढ़ता गया तो हमारी ज़्यादा team आप लोग भी कलो कह रहे थे कि monitoring में ज़्यादा लोग लगे हैं करने में कम लोग लगे हमसे stress व्यक्ती हमको देख हमारे काम को देखने के लिए आ रहा है और जहां भी कमी होगी वो हमको support करेगा और हम उससे प्रेड़ना पाते है ये एक दूसरे के साथ स्ने और एक स्रेश्टा के सम्मान की अभीव्यक्ती है कोई हमारी inspection करने आ रहा है और गलती निकालेगा और डांटेगा और वो खुद भी ठीक है ऐसा नहीं है हमारे इस system में नीचे बैठा व्यक्ती उपर वाले का मुल्यांकन नहीं कर सकता उपर वाला ही नीचे वाले का मुल्यांकन कर सकता है ये एक तरफा है हम मानो मानो में समानता की बात करते हुए hierarchy जिस तरह से maintain करते हैं और जिस तरह की अभिवक्तियां देते हैं वो कहीं भी परस पर व्यवार के लिए अनकूल नहीं है इसलिए हम कभी भी टीम नहीं होते इसलिए हम कभी भी टीम नहीं और बिना टीम के आपके अकेले हम सब अपनी अपनी जगा अकेले हम घर में भी अकेले हैं, आफिस में भी अकेले हैं अकेले कुछ भी डेलिगेट नहीं होता 14 तारिक की मिटिंग में हमने शेयर किया था किड्नी का हर सेल ये पहचानता है कि किड्नी की पूरे शरीर के साथ क्या भूमी का है तब वो सारे सेल मिलके किड्नी के रूप में पर्फॉर्म करते हैं तो जब तक हम सारे सेल्स सिक्ष्य विभाग की इस धर्ती पे क्या भूमी का है सिक्ष्य विभाग की इस धर्ती पे क्या भूमी का है इसको पहचानते हुए हम सारे सेल एक साथ मिलके परफॉर्म करते हैं काम कुछ भी नहीं है आदमी हमेशां बड़ा है, काम हमेशां छोटा है वो जो अपने भीतर का कंफ्लिक्ट, अपना कंफ्लिक्ट और अपनों का कंफ्लिक्ट यह हमको गुन की तरह खा जाता है तो अभी तो केवल मेरे मन में एक भाव आया कि मैं कह सकूँ कि हमारा टीचर हमारा पाइलेट है